कुछ लोग चपल की तरह होते हैं, साथ भी चलते हैं और पीछे से कीचड भी उछालते हैं इसलिए अगर हमेशा खुश रहना चाहते हो तो रिष्टा तो सबसे रहो पर उमीद किसी से नहीं हमेशा सुकून से रहना चाहते हो तो किसी की बातों को लगाना दिल से नहीं कभी कभी हम किसी के लिए उतने जरूरी होते ही नहीं जितना हम सोच लेते हैं जब भी कोई पीट पीछे कुछ बोले तो ये बात याद रखना पीट पीछे वो बोलता है जो हम से पीछे होता है जब भी कोई तुम्हारी किसी काम में टांग खीचे तो ये याद रखना कि टांग वो खीचता है जो हम से नीचे रहता है दुनिया आगर आपका विरोध करे तो डरना मत क्योंकि जिस पेल पर फल लगते हैं दुनिया उसी पर पत्थर फेकती है हम सोचते थे कि जिन्दगी बदलने में बहुत समय लगेगा पर क्या पता था कि बदलता हुआ ये समय जिन्दगी को बदल कर रखतेगा किसी ने क्या खूब कहा है लंबा धागा और लंबी जुबान हमेशा उलत जाते हैं इसलिए धागे को लपेट कर रखें और जबान को समय जिन्दगी का एक सीधा सा गणित रखो जहां कदर नहीं वहां जाना नहीं जो पच्चता नहीं वहां खाना नहीं जो सच बोलने पर उसे कभी मनाना नहीं जो नजरों से गिर जाए उसे कभी उठाना नहीं लोग मतलब है यह रोना किस काम का अरे यह तो असूल है इस दुनिया का कि जिन्दगी में आप जब तक काम के हैं तबी तक लोग आपको पहचानेंगे क्योंकि याद रखना अक्सर दिया जलाने के पाद माचिस की तीली को हर कोई फेक देता है कोई खोशियों की चाह में रोया तो कोई दुखों की पनाह में रोया अजीब सिलसला है यह जिन्दगी का कोई भरोसे के लिए रोया तो कोई भरोसा करके रोया इसलिए कभी भी अपनी जिन्दगी से नाराज ना होना क्या पत के लिए बुरी संगत उस कोईले के समान है जो गरम हो तो हाथ जला देता है और धंडा हो तो हाथों को काला कर देता है लोग बड़े आराम से रिष्टों को तोड़ देते हैं दिलों को तोड़ देते हैं वो ये नहीं समझते कि मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है, तोड़ने वाले को नहीं, वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूंगा, जिन्दिगी में अगर सफल होना है, तो ये याद रखना, तुम्हें काम उसी नसीहत पर करना है, जो तुम दूसरों को देते हो, पानी में गिरने से, कभी किसी की ज जान नहीं जाती है, जान तब जाती है, जब उसे तैरना नहीं आता, ठीक उसी तरह परिस्तितिया भी कभी समस्या नहीं बनती है, समस्या तो जीवन में तब बनती है, जब हमें उन परिस्तितियों से ठीक तरह से निपटना नहीं आता, इसलिए हमेशा खुछ रहें, मुस हुआ है तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके हमारे